Welcome dear student. तो आज हम लोग पढ़ेंगे jac board क्लास 6 का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि math का है, mcq टाइप का क्वेश्चन है। तो आपका mcq टाइप का इसी कैटेगरी में आपका पूछा जाएगा, इसी टाइप का। तो देखिए पहला प्रश्न में है, निम्न का आरोही क्रम में क्या होगा। आरोही क्रम का मतलब होता है बढ़ते क्रम, यानी कि छोटा से बड़ा। देखिए संख्या दिया हुआ है बत्तीस कोमा बारह कोमा छियासठ कोमा तिरपन। तो इसमें आपको देखना है कि छोटा से बड़ा किसमें, कौन सा ऑप्शन में आपका दर्शाया गया। तो देखिए छियासठ है, फिर बत्तीस है, तिरपन है, तो ये तो छोटा से बड़ा नहीं दर्शाया है। बी ऑप्शन में देखिए बारह से बड़ा है बत्तीस, बत्तीस से बड़ा है तिरपन, तिरपन से बड़ा है छियासठ, तो ये ऑप्शन सही है। ऑप्शन बी ऑप्शन इसका क्या है, सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है, निम्न का आरोही क्रम क्या होगा। देखिए ऑप्शन में ए में दिया है उन्नीस हज़ार दो सौ पाँच, बी में दिया है बाईस हज़ार नौ सौ इक्यावन, सी में दिया है सड़सठ हज़ार नौ सौ नवासी, उसके बाद यहाँ डी होना चाहिए था, मिस प्रिंटिंग है। डी में है आपका तिरसठ हज़ार तीन सौ चौवालीस। तो आपका देखना है किस ऑप्शन में आपका आरोही क्रम में हो रहा है। तो इसका ऑप्शन देखिए, ऑप्शन इसमें सबसे छोटा कौन आपका दिख रहा है, देखिए यहाँ सबसे छोटा ऑप्शन ए ऑप्शन है, एक नंबर इसको मान लीजिए। इससे बड़ा कौन है, तो इससे बड़ा है आपका बी ऑप्शन, दो इसको मान लीजिए। इससे बड़ा कौन है, डी ऑप्शन है, यानी कि इसको तीन हम लोग मान लेते हैं। और लास्ट आपका ई वाला देखिए चौथा ऑप्शन। तो देखिए ए किसमें है और फर्स्ट में देखिए सब में है, इसमें नहीं है, ठीक है। इसमें दूसरा में देखिए बी होना चाहिए, तो बी किसमें है, इसमें है, एक इसमें है। और तीसरा में सी किसमें है, इसमें है। चौथा में डी, ई वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका हम लोग राइट मान लेंगे, लेकिन यहाँ डी होना चाहिए फ्रेंड, है ना, यहाँ ए नहीं होगा। तो आपको याद रखना है आरोही का क्रम का मतलब ही होता है छोटा से बड़ा। देखिएगा किस ऑप्शन में छोटा से बड़ा। और नेक्स्ट आपका तीसरा नंबर का प्रश्न है, निम्न में अवरोही क्रम कौन है। तो अवरोही मतलब होता है बड़ा से छोटा, यानी कि घटते क्रम। तो देखिए बड़ा से छोटा आपको दिख देखना है, तो ए ऑप्शन में तो आपका बड़ा से छोटा नहीं हो रहा है, देख सकते हैं। यहाँ लास्ट में बावन है, यहाँ बयालीस बीच में दे दिया है, देखिए फिर तो इससे छोटा तो ये है नहीं, है ना। तो आपको देखना है ध्यान से बड़ा से छोटा किस में आ रहा है। तो ऑप्शन सी में इसमें देखिए बड़ा ही सबसे बड़ा है, इससे छोटा ही है, इससे छोटा ही है, इससे छोटा ही है, तो इसका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका देखिए एक कोमा छः कोमा पाँच कोमा तीन चार अंकीय सबसे बड़ी संख्या क्या होगी। तो देखिए चार को संख्या दिया है, चार को संख्या में आपको देखना है कि सबसे बड़ा इससे हम लोग क्या संख्या बना सकते हैं। तो सबसे बड़ा संख्या यहाँ क्या है, छः है, तो फर्स्ट डिजिट क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। उसके बाद क्या देना है, पाँच देना है, फिर तीन देना, फिर एक देना, तो ऑप्शन इसका बीस क्या सही हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए पाँच नंबर, दो कोमा जीरो कोमा पाँच कोमा जीरो कोमा तीन, पाँच अंकीय सबसे छोटी संख्या क्या होगी? इससे आपको सबसे छोटी संख्या बनाना है। आप ध्यान देना कि छोटी संख्या बोलेगा तो सबसे छोटी संख्या पहले नहीं लिखेंगे। क्यों नहीं लिखेंगे? देखिए जीरो को नहीं लिखा जाता है, क्योंकि जीरो यदि हम शुरू में लिख देते हैं तो वो हमारा छोटी संख्या नहीं बनेगा पाँच अंक की, बल्कि वो कम हो जाएगा फिर। इसलिए हमको जीरो के बाद में लिखना है, मतलब सबसे बाद नहीं, शुरू में कोई भी उससे बड़ा संख्या लिख लेना, उसके बाद फिर जीरो लिखना। तो इसमें देखिए हम लोग पहले इसमें दो लिखेंगे, तो दो किस ऑप्शन में है? फर्स्ट में देखिए इसमें भी है, ए में भी है, बी में भी है। उसके बाद दो जीरो लिखना होगा, तो दो जीरो दो बी ऑप्शन में है, फिर तीन और पाँच लिखा जाएगा, तो इसका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए छः नंबर, एक कोमा पाँच कोमा जीरो कोमा दो कोमा नौ, पाँच अंकीय सबसे छोटी संख्या क्या होगी? इससे आपको छोटी संख्या बनाना है, तो फर्स्ट में आपको हम लोग को लेना होगा एक लेना होगा, फिर जीरो लेना होगा, फिर दो लेना होगा, फिर पाँच लेना होगा, फिर नौ लेना होगा। तो ये हम लोग का छोटी संख्या हो जाएगा, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए सात नंबर, तीन कोमा चार कोमा पाँच कोमा छः का प्रयोग करके चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? तो इससे बड़ी संख्या बनाना, तो बड़ी संख्या में सबसे पहले बड़ा संख्या को ही लेना, तो सबसे बड़ा यहाँ कौन है? छः है। तो छः देखिए कौन सा ऑप्शन में है? फर्स्ट में ए ऑप्शन में ही है। और दूसरा ऑप्शन में भी मान लीजिए से छः पहले करता तो उसके बाद फिर पाँच देखते, फिर चार देखते, फिर तीन देखते, तो ऑप्शन ये ए राइट हो जाएगा इसका। आपको घुमा फिरा के भी पूछ सकता है, इसलिए अच्छा से ध्यान से देखना है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आठ नंबर, तीन हज़ार चार सौ उनहत्तर निम्न में कौन संख्या है? तो आपको देखना है तीन हज़ार चार सौ उनहत्तर, तो इकाई दहाई करना है, हज़ार बोल रहा है तीन हज़ार, तो देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार, हज़ार इसमें आ रहा है तीन हज़ार चार सौ उनहत्तर, ये ऑप्शन ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए पैंतीस हज़ार पैंसठ निम्न में कौन संख्या है? पैंतीस हज़ार, तो इसमें दस हज़ार वाला आ रहा है, तो देखिए दस हज़ार किसमें है? इसमें तो यह नहीं है ऑप्शन में, बी में भी नहीं है, सी और डी में है। तो देखिए पैंतीस हज़ार तो इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, इसमें देखिए पैंतीस दिख रहा है, पैंतीस हज़ार पैंसठ, यही ऑप्शन सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए दस नंबर, छः लाख तिरपन हज़ार निम्न में कौन संख्या है? छः लाख तिरपन हज़ार, तो लाख में आपका किसमें ऑप्शन हो रहा है? देखिए ऑप्शन डी में हो रहा है, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, छः लाख हो गया, तिरपन हज़ार हो गया, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए आपको आपका ग्यारह नंबर में है पाँच हज़ार जोड़ चार सौ जोड़ साठ जोड़ पाँच, तो इसको आपको जोड़ना है, तो आपको कॉलम में अच्छा से उतार के जोड़ना है। देखिए हम कॉपी में दिखा रहे हैं, पाँच हज़ार बोला गया है तो पाँच हज़ार लिख लेना है। उसके बाद आपका चार सौ, तो दायां तरफ से चार सौ लिखना है फ्रेंड। उसके बाद है साठ, फिर दायां तरफ से लिखना है, फिर पाँच, इस टाइप से आपको लिखिएगा, उसके बाद ही जोड़िएगा, नहीं तो फिर गलत हो जाएगा। देखिए पाँच हो जाएगा, छः हो जाएगा, चार पाँच, चौवन सौ पैंसठ हो जाएगा। ऑप्शन देखिए चौवन सौ पैंसठ किस में है?
चौवन सौ पैंसठ ऑप्शन ए में है, तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए बारह नंबर, नौ गुना एक हज़ार जोड़ नौ गुना एक सौ जोड़ नौ गुना दस जोड़ जीरो, तो इसको आपका किस संख्या का प्रसारित रूप है आपको बताना है। तो देखिए नौ के बाद यहाँ क्या है, तीन जीरो है, नौ के एक के बाद तीन जीरो है तो नौ गुना तीन जीरो तो नौ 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 हज़ार हो जाएगा। यहाँ एक हज़ार से नौ को गुना करेंगे तो नौ हज़ार हो जाएगा। नौ हज़ार जोड़ नौ सौ जोड़ नब्बे, तो जोड़ना है नौ हज़ार जोड़ नौ सौ जोड़ नब्बे, इस टाइप से आपको जोड़ देना है। उसके बाद देखिए नौ हो जाएगा, नौ हो जाएगा, नौ, नौ हज़ार नौ सौ नब्बे हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन देखिए किस ऑप्शन में मिल रहा है, ऑप्शन नंबर सी में मिल रहा है, तो ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका देखिए तेरह नंबर, तीन मिलियन पाँच सौ सड़सठ हज़ार छः सौ अंठानवे की संख्या का अंतर्राष्ट्रीय पद्धति है। तो इसमें आपको देखना है इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख, तो तीन मिलियन यानी एक मिलियन में दस लाख होता है तो तीन मिलियन, तो इस तीन मिलियन में इस यही वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए तीन मिलियन। उसके बाद देखिए यहाँ क्या लिखा, तीन मिलियन, उसके बाद पाँच सौ सड़सठ, पाँच सौ सड़सठ हो गया हज़ार, और इधर वाला तो होता ही है अंठानवे है ना, अंठानवे लास्ट में दिया गया, तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए चौदह नंबर, तीन जोड़ पाँच गुना चार, तो आपको इसमें सॉल्व करना है। तो सॉल्व करने का तरीका होता है, पहले ब्रैकेट का काम होता है, है ना, एक बार हम बता देते हैं। देखिए तीन जोड़ पाँच गुना चार, कभी भी आप ध्यान दिए होंगे, बोर्डमास रूल आप पढ़े होंगे तो, नहीं तो देख लीजिए। बोर्डमास में सबसे पहले काम होता है ब्रैकेट, बी से ब्रैकेट होता है, ओ से ऑफ होता है, ऑफ यानी कि का, का को हम लोग गुना बोलते हैं, डी से होता है डिवाइड, एम से होता है मल्टीप्लाई यानी कि गुना, एस से होता है ऐड, ऐड यानी कि जोड़, एस से सब्ट्रैक्शन यानी कि घटाओ। तो सबसे पहले ब्रैकेट का काम होता है, फर्स्ट में आपको ब्रैकेट दिखता है तो ब्रैकेट का काम पहले करना है, उसके बाद ऑफ रहता है तो ऑफ का रहता है तो उसमें गुना का चिन्ह देके सॉल्व करना है, और का नहीं रहेगा तो फिर डिवाइड का काम करना है, भागा, और भागा नहीं रहेगा तो गुना, गुना नहीं रहेगा तो जोड़, जोड़ नहीं तो लास्ट में घटाव का कर ही देना है। फर्स्ट में आपका ब्रैकेट का काम करना है, देख लेना, यदि ब्रैकेट मिल जाता है तो, और ब्रैकेट नहीं तो फिर डिवाइड करते जाना उधर आगे, है ना। तो देखिए तीन और पाँच को जोड़ने बोल रहा है, ब्रैकेट में है तो जोड़ दीजिए, तीन पाँच कितना होता है, आठ होता है, और गुना का चिन्ह दीजिए, फिर चार लिख दीजिए। आठ और चार को गुना करना तो आठ चार क्या होता है, बत्तीस होता है। ऑप्शन देखिए इसका बत्तीस किस ऑप्शन में है, ऑप्शन ए में है ना, तो ऑप्शन ए को टिक लगा देना है। नेक्स्ट देखिए पंद्रह नंबर, तीन गुना पाँच जोड़ छः गुना चार, तो देखिए इधर को गुना करेंगे, तीन पचे कितना हो जाएगा पंद्रह, और इधर छः चौके चौबीस, पंद्रह और चौबीस को जोड़िए तो पंद्रह और चौबीस को जोड़ने से ऑप्शन बीस का राइट हो जाएगा। एक बार हम लोग देख ही लेते हैं, पंद्रह और चौबीस को जोड़िए, पाँच चार नौ हो गया, दो और एक तीन, उनचालीस होता है, तो उनचालीस ऑप्शन बी में है, राइट मार देना अभी। नेक्स्ट देखिए सोलह नंबर, तीन गुना ब्रैकेट में दिया पाँच जोड़ छः जोड़ दो, ब्रैकेट बंद कर दिया, प्लस चार गुना ब्रैकेट में दो जोड़ पाँच। तो सबसे पहले आपको ब्रैकेट को सॉल्व करना है, एक बार हम दिखा देते हैं।
तीन गुना पाँच जोड़ छः जोड़ दो जोड़ चार गुना दो जोड़ पाँच, सॉल्व करना। तो देखिए तीन से हम उतार देना है, अब यहाँ जोड़ देना है, छः पाँच ग्यारह, छः पाँच ग्यारह और दो तेरह, तेरह लिख देना है, चार जैसा का तैसा, पाँच और दो कितना होता है सात होता है। अब यहाँ गुना करना है, तेरह तिया उनचालीस होता है और सात चौके अट्ठाईस। अब जोड़ना है, नौ और आठ कितना होता है सत्रह के सात, हाथ में एक, तीन दो पाँच और एक छः, सड़सठ, सड़सठ ऑप्शन सी में है तो सी को मार देना है। नेक्स्ट देखिए आपका सत्रह नंबर, एक सौ जोड़ पाँच ब्रैकेट बंद किया गया है, प्लस फिर एक सौ माइनस पाँच, तो देखिए एक सौ जोड़ पाँच यानी कि एक सौ पाँच हो गया, और इधर नब्बे पंचा पंचानवे होगा, एक सौ में पाँच घटाएगा तो पंचानवे, एक सौ पाँच और पंचानवे को जोड़ेंगे तो कितना होगा, एक सौ पाँच और पंचानवे को जोड़ने से एक सौ पाँच और पंचानवे को जोड़ना है, पाँच पाँच दस, हाथ में शून्य, हाथ में एक, सॉरी नौ और एक दस के शून्य, हाथ में एक, एक और एक दो, दो सौ हो जाएगा। ऑप्शन दो सौ डी ऑप्शन में है तो मार देना। नेक्स्ट देखिए अठारह नंबर में है नौ, उन्नीस का रोमन पद्धति, उन्नीस का रोमन संख्या आपको बताना है। तो देखिए दस का क्या होता है एक्स होता है, और नौ का क्या होता है I X, X I X option A में है तो इसको इसका राइट हो जाएगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट देखिए उन्नीस नंबर है पाँच सौ का रोमन रोमन पद्धति, तो पाँच सौ का होता है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, डी होता है, है ना, याद रखिएगा। एक सौ का सी होता है, दो सौ का दो सौ दो सी होता है, तीन सौ का तीन सी होता है, पाँच सौ का डी होता है, मतलब फिर आगे बढ़ते जाता है। बीस का देखिए प्रश्न है नौ का परवर्ती, परवर्ती और पूर्ववर्ती, ये ध्यान रखना है। परवर्ती में आपको ध्यान देना है, एक जोड़ देना है, तो नौ में एक जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा दस, तो परवर्ती में एक जोड़ना है और पूर्ववर्ती पूछेगा तो घटाना है। देखिए फिर इक्कीस नंबर का प्रश्न है 2016 का परवर्ती, तो 2016 में एक जोड़ने से क्या हो जाएगा दस, दो हज़ार सत्रह हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए बाईस नंबर का प्रश्न है इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, तीन लाख चौंतीस हजार सत्तर है, इसका परवर्ती बताना। तो सत्तर के बाद क्या होता है इकहत्तर, तो देखिए किसमें ऑप्शन में इकहत्तर है, यही वाला सेम उतार दिया जाएगा और यहाँ इकहत्तर लास्ट में दिखेगा, तो ऑप्शन क्या बी में राइट है, हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए तेईस नंबर, दिए गए समूह में सबसे बड़ी संख्या क्या है, तो यहाँ समूह देखिए दिया गया है पाँच हज़ार तीन सौ पचासी, पाँच हज़ार नौ सौ पचासी, पाँच हज़ार तीन सौ छियासी, पाँच हज़ार तीन सौ छियानवे। तो इसमें आपका सबसे बड़ा संख्या कौन सा है, बड़ी संख्या देखिए इसमें सबसे बड़ी संख्या ऑप्शन बी है पाँच हज़ार नौ सौ पचासी, ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए उन चौबीस नंबर, दिए गए समूह में सबसे बड़ी संख्या क्या है, इसमें भी आपको बड़ी संख्या पूछ रहा है, तो देखिए इसमें है नब्बे हज़ार दो सौ आठ, इसमें है इक्यानवे हज़ार दो सौ आठ, इसमें इक्यानवे हज़ार तीन सौ अठारह, इसमें है इक्यानवे हज़ार तीन सौ आठ। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इक्यानवे हज़ार तीन सौ अठारह। इक्यानवे हज़ार तीन सौ अठारह ये सबसे बड़ी संख्या है। नेक्स्ट देखिए पच्चीस नंबर, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। प्राकृतिक संख्या पूछा जाएगा सबसे छोटा तो आपका एक याद रखना है, और पूर्ण संख्या पूछा जाए तो जीरो याद रखना है, है ना। तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए छब्बीस नंबर, सबसे छोटी पूर्ण संख्या कौन सी है? तो पूर्ण संख्या भी बताए हैं, सबसे छोटी पूर्ण संख्या क्या है? जीरो है। ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।